प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बूक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें। मुंबई के धरावी इलाके में टूथ पेस्ट समझ कर चूहे मारनी की दवा से ब्रश करने पर एक 18 साल की लड़की की मौत हो गई है। मारने की दवा टूथ पेस्ट समझ कर लगा ली और उसने चूहे मारने की दवाई से ब्रश करना शुरू कर दिया। दात घिसते ही उसे स्वाद अलग लगा और तुरंत उसने पानी से कुली भी की लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। जहर पूरे स्टरीर में फैलना शुरू कर दिया था। उसे तुरंत मुंबई के जेजे अस्पताल में भरती कराया गया। डॉक्टरों ने इलाज शुरू किया लेकिन दो दिनों तक इलाज चलने के बाद आखिरकार रविवार को अफसाना ने इस दुनिया को अलविदा कर दिया। अफसाना एक स्टुडेंट थी। उसने एक सपना भी देखा था। उसका सपना अधूरा रह गया। अफसाना की मा फल बेच कर परिवार का खर्चा उठाती है। अफसाना के परिवार में उसकी मा उससे दो साल बड़ी एक बहन और दो छोटे भाई अब रह गये है। अफसाना के यूँ इस तरह से चले जाने से पूरा परिवार शोप में डूबा है। पुलिस ने अकास्मिक मौत का मामला दर्श किया है। मामले की तहकीकात शुरू की गई है। इस बीच पुलिस ने जनता से भी ये अपील की है कि ऐसी जहरीले चीजों को घर में ऐसी जगों पर ना रखें जो आसानी से हाथों में आ जाए।